अरे ध्रुवा भाई, आप तो मतलब YouTube में इतना काम कर रहे हो, आप इतना व्यूज़ ला रहे हो, क्या आपने गूगल ऐड में ऐड दिया है अपना वीडियो, या किसी आपकी यूट्यूबर दादा ने या फिर दोस्त ने आपको शाउट आउट दिया है और आप इतना व्यूज़ कैसे ला रहे हो? ये सीक्रेट हमें जानना है। आपको भी लगता है मैं गूगल एड्स में ऐड दिया या फिर मैं कोई शाउट आउट लिया या फिर कोई शॉर्टकट यूज़ किया हूँ ये ग्रोथ के लिए, तो आप गलत है ब्रो। क्यों? आज वाले व्लॉग में हम वो जानेंगे और घूमेंगे, कुछ काम करेंगे, बस यही सीन है आज। तो ज़्यादा बात कुछ ऐसी है, अभी मैं बहुत ही भागा दौड़ी में हूँ क्योंकि मुझे अभी कहीं जाना है, जल्दी जाना है। मैं जा रहा हूँ, बॉनी जा रहा है और हम दोनों जा रहे हैं क्योंकि कुछ काम है अर्जेंटली। लेकिन जब तक हम जाते हैं तब तक आपको कुछ और भी दिखाना है, क्योंकि कल हम लोग गए थे कहीं पे, एक पुराना जगह है, बोलने से फ़ायदा नहीं है, आप देख ही लो। मैं गया नहीं उधर क्योंकि आपसे बात जो करना है, मतलब इतने दिनों तक मैंने सोचा कि व्लॉग जब मैं बनाता था तो वो कुछ अलग टाइप से शुरू होता था, तो मुझे ऐसा लगा कि आज कुछ अलग टाइप से शुरू करना चाहिए इस ब्लॉग को, क्योंकि आज कुछ नया होने वाला है। मैं कहीं पे जा रहा हूँ लेकिन अभी टाइम बहुत कम है और जल्दी जाना है, इसलिए बात हम अभी नहीं करेंगे, हम बाद में बात करेंगे। लेकिन दूसरी बात ये भी है कि मेरे नए स्नीकर्स आपको अच्छे लगे? मुझे तो बहुत ही अच्छे लगे ये वाले स्नीकर्स, क्या आपको भी अच्छे लगे? तो हाथ मिलाए और चलिए। आप जो भी मेरे सामने ये बैकग्राउंड देख रहे हो तो इसके लिए ही मैं आया हूँ आज इधर। मुझे जहाँ जाना था वो जगह यही है, क्योंकि ये जगह, इस जगह के बारे में बाद में बात करेंगे, पहले आपको दिखा लेते हैं। और आज वाले व्लॉग में आप लोगों के लिए एक गिफ्ट है। तो मैंने जो आप लोगों को बोला था कि आप लोगों के लिए गिफ्ट है, तो उसका बात अभी कर लेते हैं। मतलब ये सच में आप लोगों के लिए गिफ्ट ही है। ये है ज़ुकाटो मल्टी कलर स्टाइलिश शू, इसका प्राइस है 529 रुपीज़। ये है मिस्टर वोंग का stylish and comfortable casual shoe, इसका प्राइस है 499 रुपीज़। ये है Win9 white double श्वास कैजुअल लाइफस्टाइल शूज़, इसका प्राइस है 599 रुपीज़। और आज डील ऑफ the day में आपको मिल जाएगा night walker grey lifestyle casual sneakers. वैसे इसका एक्चुअल प्राइस है 599 रुपीज़, मगर आज डील ऑफ the day में आपको ये मिल जाएगा 549 रुपीज़ में।
और ये जो आप प्रोडक्ट देख रहे हो जो मैंने पहना हुआ है, ये सब मैंने मंगवाया है मेरा लिंक the Bulbul shop से। आप सब लोगों को पता है मेरा और स्नीकर्स का प्यार और रिश्ता कुछ ऐसा है कि जैसे एक गर्लफ्रेंड और बॉयफ्रेंड का होता है। मैं अभी तक जितने भी स्नीकर्स पहना हूँ ज़्यादातर मैंने ऑर्डर किया है बुलबुल से, मेरा लिंक the Bulbul shop से, क्योंकि बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस में और ब्रांडेड। अगर मैं सामान या फिर कोई भी प्रोडक्ट जैसे कि ये स्नीकर्स अगर मुझे ख़रीदना है तो मेरा link is the best option. अगर ये सारे स्नीकर्स मैं बाकी सारे वेबसाइट या फिर बाकी सारे जगह से ख़रीदता तो इसका प्राइस बहुत ही ज़्यादा पड़ता और वो वैल्यू फॉर मनी भी नहीं होता, क्योंकि ब्रांडेड नाम का भी कोई चीज़ है जहाँ पे मुझे ब्रांडेड शू मिल रहा है और अफोर्डेबल प्राइस में मिल रहा है, तो फिर मैं क्यों अदर ऑप्शन को चूज़ करूँ। मेरा लिंक आपको कहाँ से मिलेगा? अगर आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाके वहाँ से कोई भी सामान शॉपिंग करते हो तो आपको मिल जाएगा फ्री डिलीवरी और मिल जाएगा 5 दिनों का Easy Return और एक्सचेंज पॉलिसी। इन सभी फुटवेयर में ईवा सोल यूज़ किया हुआ है, जैसे आपके शू लॉन्ग टाइम चलते हैं। ये सारे प्रोडक्ट मैंने दूसरे वेबसाइट में भी देखा है, वहाँ में प्राइस ना बहुत ही ज़्यादा है। जब मैंने मेरा लिंक वेबसाइट में जाके ये सारे प्रोडक्ट देखे तो वहाँ पे सारे प्रोडक्ट मैंने देखे कि बाकी वेबसाइट के कंपेयर करके ये सारे प्रोडक्ट बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस में मिल रहे हैं मुझे। अगर आप चाहते हो तो इसको आप व्हाट्सएप में भी खरीद सकते हो। अगर आप व्हाट्सएप में ऑर्डर करते हो तो आपको कुछ फ़ायदा मिलेगा। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे दिए गए उनका व्हाट्सएप का लिंक आपको मिल जाएगा, आप वहाँ पर जाकर उनसे बात कर सकते हो। और कोई भी अगर व्हाट्सएप में ऑर्डर करते हो तो उनको फ़ायदा भी बहुत कुछ मिलेगा, मतलब कोई भी प्रॉब्लम आने से तो फटाक से उनका इशू प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। अगर कोई प्रॉब्लम आ ही जाता है तो आपको Easy Return पॉलिसी व्हाट्सएप में बात करने से हो जाएगा। और दूसरी बात यह है कि COD भी अवेलेबल है उनके पास। तो फाइनली अगर आप चाहते हो कि ब्रांडेड प्रोडक्ट और क्वालिटी वाले शू अफोर्डेबल प्राइस में खरीदने के लिए, तो फिर आप ज़रूर मेरा लिंक में विजिट करिए और मेरे स्टोर में जाके शॉपिंग कर लीजिए ब्रो, तो आपको फ़ायदा ही मिलेगा, क्योंकि डिस्काउंट तो हम वैसे भी दे ही रहे हैं।
तो हाँ, उस जगह में मैं गया था, उस जगह का प्रॉपर वीडियो और प्रॉपर डिटेल्स मैं आज वाले व्लॉग में नहीं बताऊंगा, क्योंकि वो जगह एक डॉक्यूमेंट करने के लिए बहुत ही सही जगह है। और वो जगह मतलब बहुत ही पुराना जगह है, करीबन 100-150 साल पुराना जगह है। उस जगह का हिस्ट्री बहुत ही गहरा है, तो उस बारे में हम आज बात नहीं करेंगे। आप लोगों ने अगर सिनेमैटिक्स एंजॉय कर लिया है तो आपको अभी सिनेमैटिक्स एंजॉय करने का और एक मौका हम देंगे। किसका? हमारे दूसरे पहले प्यार का। मेरा पहला प्यार क्रिकेट है, दूसरा पहला प्यार जो है हम सब लोगों का वो है स्कूल। हमारा, मेरा भी स्कूल है, बॉनी का भी स्कूल है, तो हम दोनों का ये पुराना स्कूल है। हम यहाँ पे क्यों आए वो आपको सिनेमेटिक्स देखने के बाद पता चलेगा।
ये जो मैंने आपको दिखाया ये सिर्फ टीज़र था, मतलब ये मैं हमारे स्कूल का पहला पोर्शन है, मतलब ये पहले वाला पार्ट है, सामने वाला पार्ट है। पीछे अभी इधर इधर बहुत कुछ है, लेकिन अभी वो दिखाना नहीं है क्योंकि स्कूल के बारे में जितना कम बोला जाए उतना बेहतर है। स्कूल के ऊपर मेरा कुछ अलग बनाने का प्लान है, तो आज हम उसके शूट के लिए आए हैं। बहुत दिनों तक शूट चलेगा, बहुत सारे काम भी है स्कूल के ऊपर, तो वो सब हम करेंगे बाद में, धीरे धीरे दिखाएंगे आपको। लेकिन स्कूल वाला पार्ट तो आज टीजर ही होगा। दूसरा बात भी हमें करनी है आपसे।
तो दादा दरअसल बात मेरी एक रह गई थी, और जो मैं बोलने वाला हूँ आज का वीडियो का मेन कॉन्सेप्ट और टाइटल थंबनेल आप जो भी बोल लो तो वो वही है। मेरे चैनल पे इतना व्यूज़ कैसे आ रहे हैं, क्या ये बंदा प्रमोट तो नहीं करता अपने आप अपना वीडियो? तो मैं कोई भी वीडियो आज तक प्रमोट नहीं किया हूँ। अगर प्रमोट करता तो कुछ ही दिनों में, मतलब 1 महीने के अंदर या फिर 2 महीने के अंदर मेरा चैनल मोनेटाइज नहीं होता। अभी हुआ क्यों है ये मुझे बोलना नहीं था, फिर भी मैं बोल रहा हूँ, क्योंकि बहुत सारे लोगों का मतलब उनके दिमाग में ये चलता है कि ये बंदा सही नहीं है, ये बंदा मतलब प्रमोट कर रहा है अपने आप को, प्रमोट करके ये बंदा व्यूज़ लाया। अगर मैं प्रमोट करता, अगर मैं गूगल एड्स में मेरा वीडियो डालता तो अभी तक मेरा चैनल का जो वॉच टाइम है वो काउंट नहीं होता। और अभी मेरे चैनल पे करीबन 9000 घंटे वॉच टाइम है, मतलब 4000 घंटे लगते हैं मोनेटाइज के लिए, और मेरे पास 9000 घंटे है। अगर मैं व्लॉग प्रमोट करता तो सिर्फ व्यूज़ ही आते, लेकिन वॉच टाइम तो कंप्लीट नहीं होता। और मेरे चैनल पे तो अभी डॉलर का साइन भी नज़र आ रहा है। एक बात तो इसमें क्लियर हो गई कि मैं अभी तक कोई भी वीडियो प्रमोट नहीं किया हूँ, लेकिन इतने व्यूज़ कैसे आ रहे हैं ये तो हमें बता दीजिए। कोई तो सीक्रेट होगा, कोई तो यूट्यूब का सेटिंग होगा। दरअसल यूट्यूब का वैसा कोई सेटिंग नहीं है। यूट्यूब में वीडियो अपलोड करने से पहले कुछ टेक्निकल चीज़ है जो हर एक यूट्यूबर जानता है, टैग लगाना, थंबनेल्स लगाना। मगर दादा व्यूज़ कैसे लाए आप ये बताएं पहले। व्यूज़ लाने की वैसा कोई सीक्रेट नहीं है, व्यूज़ आ जाएंगे अगर आप काम पे फोकस हो, अगर आपका काम आपको अच्छा लगे, अपना काम करने में अगर आप सेटिस्फाइड हो, वो भी सेटिस्फाइड होंगे आपका काम जब देखेंगे वो तब। और मेरा ये मानना है और कहना है कि जब तक तुम अपने आप के काम में खुश नहीं हो तब तक लोग देखने के लिए भी खुश नहीं है, और लोग देखेंगे भी क्यों अगर तुम्हारा काम तुम्हें ही अच्छा नहीं लगेगा। और वैसे भी मेरे चैनल पे इतने भी कमेंट आया कि मैंने 4 वीडियो डाल दिया है और एक भी वायरल नहीं हुआ। तो मैं उनको बताना चाहूँगा कि ब्रो मेरा एक चैनल था, उसमें मैंने 155 के ऊपर वीडियो बनाया है। और मेरी ज़िंदगी में अगर मैं व्लॉग की बात करूँ, सिर्फ मैं व्लॉग 200 से ऊपर व्लॉग बनाए, एक कोई किसी किसी व्लॉग का तो हिसाब भी नहीं है। मैंने 4 साल में 200 व्लॉग्स बनाए, तो उसका एक्सपीरियंस मेरे पास है। यूट्यूब में कोई टेक्निकल चीज़ का एक्सपीरियंस मेरे पास नहीं है, लेकिन व्लॉग कैसे बनाता है उसका एक्सपीरियंस तो मेरे पास ज़रूर है। शायद वही एक्सपीरियंस मेरे काम में लग गया और मेरा काम आप लोगों को पसंद आ गया, इसलिए जो भी हो रहा है आपके वजह से हो रहा है और मेरे काम के वजह से हो रहा है। तो ये सब बोल के कि क्यों व्यूज़ नहीं आ रहे हैं, व्यूज़ में फोकस करो नहीं करो, वैसा कोई बात भी नहीं है। अपने काम पे खुश रहो, अपना काम करो और एक ना एक दिन आपका वीडियो बहुत सारे लोगों के पास पहुंचेगा, वो भी आपका वीडियोस देखेंगे और यूट्यूब भी सजेस्ट करेगा कि इस बंदे में तो दम है, इस बंदे को हम क्यों नहीं पुश करें आगे। सब्सक्राइबर्स और व्यूज़ एक बस एक नंबर है। अगर आप नंबर पे फोकस करते हो तो फिर आप छोड़ दो यूट्यूब। अगर आप अपने काम के लिए यूट्यूब में हो तो बस काम करते रहो, मेहनत करते रहो और एक ना एक दिन आपको उसका फल मतलब रिजल्ट मिल जाएगा। अब ये फ्री का ज्ञान देने के बाद मैं इस व्लॉग को यहाँ पर ख़त्म करूँगा। मिलता है नेक्स्ट वाले व्लॉग में। सही हो गया, हो गया।